हाय हेलो बच्चों, मैं हूं हेमेंद्र शर्मा, आपका स्वागत करते हैं यूट्यूब चैनल Paper Hacker पे बच्चों। तो बच्चों आज के लिए आपके लिए बता दें हम, आज के लिए हम आपके लिए क्या लेके आए हैं। आज के लिए हम आपके लिए Physics का पेपर लेके आए हैं बच्चों, ठीक है। किसका लेके आए हैं? Physics का पेपर लेके आए हैं, जो कि Bsc पार्ट 2nd year वालों के लिए Physics का पेपर है, Physics का 3rd पेपर है, ठीक है बच्चों। पहले बता चुके हैं Physics का 3rd पेपर है। और आपके, आपके लिए इसमें बता दें बच्चों कि Physics के इस पेपर में हम सभी के सभी आपको ऑब्जेक्टिव पेपर लेके आए हैं, ठीक है। पूरा की पूरा ऑब्जेक्टिव पेपर है, सभी ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है, ठीक है, वेरी Important Question है। और इसमें इस 3rd पेपर की बच्चों फर्स्ट और 2nd यूनिट हम पहले ही करवा चुके हैं वीडियो भाग फर्स्ट में, ठीक है। और ये हमारा वीडियो भाग 2 है और हम बता चुके थे फर्स्ट भाग में हमने बता दिया था कि फर्स्ट और 2nd यूनिट जो है हम वीडियो भाग 1 में करवाएंगे और 3rd और फोर्थ यूनिट जो है वो वीडियो भाग 2 में करवाएंगे। तो वीडियो भाग 2 में 3rd और फोर्थ यूनिट करवाने वाले हैं, ठीक है बच्चों। तो वेरी Important Question है, लास्ट तक पूरी वीडियो को देखिएगा, वीडियो को देखना बिल्कुल ना भूलें बच्चों, ठीक है। और अगर आप हमारे चैनल से पहली बार देख रहे हैं, हमारे चैनल से पहली बार जुड़े हैं, तो जल्दी से हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए, जो कि हमारी आने वाली वीडियोस और नोटिफिकेशन जो है वो आप तक सबसे पहले पहुंचे, ठीक है बच्चों। और बच्चों अगर इसकी पीडीएफ, तो पीडीएफ की बच्चों हमने अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे दिया है, आप वहां से पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है बच्चों। पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हैं। और वेरी Important Question है, पीडीएफ जो है वो हिंदी इंग्लिश दोनों में बनी हुई है बच्चों, दोनों में आपको पीडीएफ मिलेगी, ठीक है। तो देखते हैं बच्चों, क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन की तरफ बढ़ने से पहले जल्द ही क्लास को शेयर करेंगे, जल्द ही क्लास को शेयर करेंगे और लाइक करते रहेंगे वीडियो को। वीडियो को लाइक करना बिल्कुल ना भूलेंगे बच्चों, ठीक है। वेरी Important Question है, वीडियो को देखना बिल्कुल ना भूलें, लास्ट तक पूरी वीडियो को देखें, मजे रहने वाले हैं, पूरी वीडियो मजे आने वाले हैं, ठीक है बच्चों। तो देखेंगे पहला क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। पहला क्वेश्चन हमारा क्या दिया है, पहला क्वेश्चन दिया है बच्चों, यदि L equal to one, S equal to one upon two तथा J के लिए मान होंगे, तो इसमें हमारा राइट आंसर कौन सा रहेगा बच्चों, इसमें हमारा राइट आंसर कौन सा रहने वाला है, तो देखेंगे सभी बच्चे देखेंगे, इसमें हमारा जो राइट आंसर रहने वाला है वो बच्चों क्या रहेगा, ऑप्शन नंबर बा, ठीक है, one upon two comma three upon two, ये हमारा राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर बा, ठीक है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, रिडबर्ग नियतांक की बीमा है, रिडबर्ग नियतांक की बीमा है, तो इसमें राइट आंसर कौन सा रहेगा, इसमें से राइट आंसर हमारा कौन सा रहेगा बच्चों, तो ऑप्शन नंबर आ हमारा राइट आंसर रहेगा, ऑप्शन नंबर आ हमारा राइट आंसर रहेगा। बड़े ब्रैकेट में M zero L minus one और टी जीरो, ये हमारा राइट आंसर रहेगा, ऑप्शन नंबर आ हमारा राइट रहेगा, ठीक है वर्ग, ठीक है बच्चों, ऑप्शन नंबर आ हमारा राइट रहेगा। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, रिडबर्ग नियतांक है, रिडबर्ग नियतांक है, तो राइट आंसर इसमें से कौन सा रहने वाला है, देखेंगे बच्चों राइट आंसर इसमें कौन सा रहने वाला है, तो बच्चों देखेंगे इसमें जो राइट आंसर रहेगा वो क्या रहेगा हमारा ऑप्शन नंबर सात, ठीक है, एम ई की power four upon eight epsilon zero square E H का होल क्यूब, ठीक है, ई एच का थ्री, ये हमारा राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर सात, ठीक है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, निर्वात में तरंग दैर्ध्य फोर एंगस्ट्रॉम और चालीस एंगस्ट्रॉम की एक्स किरणों का गति अनुपात होगा, तो कितना होगा इसका गति अनुपात, जल्दी से बताएंगे राइट आंसर इसका क्या रहने वाला है। इसका राइट आंसर क्या रहने वाला है बच्चों, तो देखेंगे इसका जो राइट आंसर रहने वाला है वो क्या होगा, ऑप्शन नंबर आ, ठीक है, ऑप्शन नंबर आ हमारा राइट आंसर होगा वन, एक हमारा राइट आंसर होगा, ठीक है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, हाइड्रोजन परमाणु का विभव क्षेत्र है, हाइड्रोजन परमाणु का विभव क्षेत्र है तो कौन सा रहेगा इसमें से राइट आंसर क्या रहेगा, इसमें से राइट आंसर क्या रहेगा बच्चों, तो ऑप्शन नंबर जो है वो क्या रहने वाला है, ऑप्शन नंबर आ हमारा राइट आंसर रहने वाला है, ठीक है, ऑप्शन नंबर आ हमारा राइट आंसर रहने वाला है, बी ब्रैकेट में R equal to minus A upon R, ये हमारा राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर आ, ठीक है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, एक्स किरणों की बेधन क्षमता बढ़ाई जा सकती है, जल्दी से बताएंगे इसमें राइट आंसर कौन सा रहने वाला है। एक्स किरणों की बेधन क्षमता बढ़ाई जा सकती है, राइट आंसर क्या रहेगा इसमें से, तो देखेंगे इसका जो राइट आंसर रहेगा वो क्या रहेगा हमारा ऑप्शन नंबर सा रहेगा, कैथोड व एनोड के मध्य विभवांतर बढ़ाकर, कैथोड व एनोड के मध्य विभवांतर बढ़ाकर बढ़ाई जा सकती है, हमारा राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर सात, ठीक है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, मोसले का नियम है, मोसले, जल्दी से बताएंगे राइट आंसर इसमें से क्या रहेगा, तो जल्दी से देखेंगे बच्चों इसमें हमारा राइट आंसर जो रहने वाला है वो क्या रहेगा बच्चों, मोसले का नियम है, तो देखेंगे इसमें जो हमारा राइट आंसर रहेगा वो क्या रहेगा ऑप्शन नंबर सात, ठीक है, under root U equal to A bracket में जेड माइनस बी हमारा राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर बा, ऑप्शन नंबर सा हमारा राइट रहेगा, ठीक है बच्चों। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, अधिकतम तीव्रता की स्पेक्ट्रम रेखा के लिए, अधिकतम तीव्रता की स्पेक्ट्रम रेखा के लिए कौन सा मान होगा, जल्दी से बताएंगे राइट आंसर क्या रहेगा इसमें से, इसमें से हमारा राइट आंसर क्या रहेगा बच्चों, तो देखेंगे इसमें जो हमारा राइट आंसर रहेगा वो क्या रहेगा ऑप्शन नंबर दा, ठीक है, delta L equal to minus one, delta J equal to minus one, ये हमारा राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर दा, ठीक है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, एक्स किरण की तरंग दैर्ध्य का क्रम होता है, तो इसमें हमारा राइट आंसर कौन सा रहने वाला है, जल्दी से देखेंगे बच्चों, बच्चों इसमें देखेंगे हमारा राइट आंसर कौन सा रहने वाला है, तो देखेंगे इसमें जो हमारा राइट आंसर रहेगा वो क्या रहेगा ऑप्शन नंबर सात, ठीक है, ऑप्शन नंबर सात हमारा राइट रहेगा, वन एंगस्ट्रॉम, ये हमारा राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर सात, ठीक है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं बच्चों, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या रहने वाला है हमारा, निम्न में से कौन सी श्रेणी क्षार स्पेक्ट्रम का भाग नहीं है, तो जल्दी से बताएंगे इसका राइट आंसर कौन सा रहेगा, जल्दी से इसका राइट आंसर देखेंगे बच्चों क्या रहने वाला है, तो इसका राइट आंसर जो होगा वो क्या होगा ऑप्शन नंबर द हमारा राइट आंसर होगा, फुंड श्रेणी, फुंड श्रेणी हमारा राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर द, ठीक है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सी श्रेणी दृश्य क्षेत्र में पाई जाती है, तो राइट आंसर इसका क्या रहेगा, इसका राइट आंसर कौन सा रहेगा, निम्नलिखित में से कौन सी श्रेणी दृश्य क्षेत्र में पाई जाती है, तो इसका राइट आंसर क्या रहेगा, तो देखेंगे इसका जो राइट आंसर रहेगा वो क्या रहेगा? ऑप्शन नंबर बा, ठीक है, ऑप्शन नंबर बा इसका राइट रहेगा, बामर, बामर इसका राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर बा, ठीक है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? हाइड्रोजन परमाणु के निम्नतम ऊर्जा स्तर में इलेक्ट्रॉन का कोणीय संवेग है। तो इसमें राइट आंसर कौन सा रहने वाला है हमारा? इसमें हमारा राइट आंसर कौन सा रहने वाला है बच्चों? देखेंगे इसमें जो हमारा राइट आंसर रहने वाला है वो क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर आ हमारा राइट आंसर रहेगा, एच, एच हमारा राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर आ, ठीक है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं बच्चों, अगला नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं बच्चों। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्या रहने वाला है? नेक्स्ट क्वेश्चन दिया है, प्रथम बोहर कक्षा में इलेक्ट्रॉन का गति C upon one thirty one thirty seven है, इलेक्ट्रॉन की गति द्वितीय बोहर कक्षा में होगी, तो कितनी होगी द्वितीय बोहर कक्षा में? राइट आंसर क्या रहेगा इसका? जल्दी से देखेंगे बच्चों, राइट आंसर क्या रहने वाला है बच्चों, जल्दी से देखेंगे। तो ऑप्शन नंबर सा इसका राइट आंसर रहने वाला है बच्चों, क्या रहने वाला है? ऑप्शन नंबर सा, ठीक है, C upon two seventy four, C upon two seventy four हमारा राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर सा। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, हाइड्रोजन परमाणु की किसी बोहर कक्षा में इलेक्ट्रॉन की गति ऊर्जा, गतिज ऊर्जा की स्थितिज ऊर्जा में निष्पत्ति होती है, तो इसमें से राइट आंसर हमारा कौन सा रहने वाला है बच्चों? जल्दी से देखेंगे राइट आंसर कौन सा रहने वाला है, जल्दी से देखेंगे। तो देखेंगे बच्चों हमारा जो राइट आंसर रहेगा वह क्या रहेगा? ऑप्शन नंबर सा रहने वाला है, ठीक है। One upon minus one upon two ये हमारा राइट आंसर रहेगा बच्चों, माइनस वन अपॉन टू हमारा राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर सा, ठीक है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, कौन सी श्रेणी परावैगनी क्षेत्र में पाई जाती है? जल्दी से बताएंगे, जल्दी से बताएंगे बच्चों, इसमें से राइट आंसर हमारा कौन सा रहने वाला है? तो देख लेते हैं इसमें जो हमारा राइट आंसर होगा बच्चों वो क्या रहने वाला है? ऑप्शन नंबर सा, ऑप्शन नंबर सा, ठीक है, ऑप्शन नंबर सा हमारा राइट आंसर रहने वाला है, पाश्चन, ठीक है। कौन सी श्रेणी परावैगनी क्षेत्र में पाई जाती है? तो ऑप्शन नंबर आ राइट रहेगा, लाइमन, ठीक है, लाइमन हमारा राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर आ, ठीक है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा दिया है स्टर्न, स्टर्न गर्लक प्रयोग में प्रयुक्त चुंबकीय क्षेत्र है, तो इसमें से राइट आंसर कौन सा रहेगा वो देखते हैं बच्चों। राइट आंसर बच्चों हमारा कौन सा रहने वाला है इसमें वो देखेंगे। तो राइट आंसर जो होगा बच्चों वो क्या रहेगा? ऑप्शन नंबर बा हमारा राइट आंसर रहेगा, ऑप्शन नंबर बा विषमांगी, ये हमारा राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर बा, ठीक है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, एक्स किरणों की तरंग दैर्ध्य की कोटि होती है, एक्स किरणों की तरंग दैर्ध्य की कोटि होती है, इसमें से राइट आंसर हमारा कौन सा रहेगा? तो देखेंगे इसमें जो हमारा राइट आंसर रहेगा भाई क्या रहेगा? ऑप्शन नंबर सा हमारा राइट रहेगा, ठीक है बच्चों, ऑप्शन नंबर सा हमारा राइट रहेगा, एक एंगस्ट्रॉन ये हमारा राइट आंसर रहेगा। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, एक्स किरणों की बेधन क्षमता निर्भर नहीं करती है, किस पर निर्भर नहीं करती है? जल्दी से बताएंगे। राइट आंसर इसमें से कौन सा रहने वाला है हमारा? हमारा राइट आंसर इसमें से कौन सा रहने वाला है?
तो देखेंगे इसमें जो हमारा राइट आंसर रहेगा वह क्या रहेगा, ऑप्शन नंबर द हमारा राइट रहेगा, ठीक है। तंतु की धारा पर ये हमारा राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर द, ठीक है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, बोहर मैग्नेटॉन बराबर है, बोहर मैग्नेटॉन बराबर है, जल्दी से बताएंगे राइट आंसर क्या रहेगा। बोहर मैग्नेटॉन बराबर है, जल्दी से राइट आंसर क्या रहेगा इसमें से, ऑप्शन नंबर आ इसका राइट आंसर रहेगा, E H upon four pi M, E H upon four pi M ये हमारा राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर आ, ठीक है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या रहने वाला है हमारा, आध स्थिति में हाइड्रोजन परमाणु का आयनन विभव होता है। तो जल्दी से बताएंगे आध स्थिति में हाइड्रोजन परमाणु का आयनन विभव होता है कितना होता है, जल्दी से देखेंगे राइट आंसर इसमें से कौन सा रहेगा बच्चों। तो राइट आंसर जो रहेगा वो क्या रहेगा हमारा, ऑप्शन नंबर बा हमारा राइट रहेगा बच्चों, ठीक है। ऑप्शन नंबर बा हमारा राइट आंसर रहेगा 13.6 वोल्ट, यानी कि 13.6 वोल्ट ये हमारा राइट आंसर रहने वाला है, ठीक है बच्चों। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं बच्चों हमारा क्या रहने वाला है। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया है, प्रथम बोहर कक्षा की त्रिज्या 0.529 एंगस्ट्रॉम है, तो द्वितीय कक्षा की त्रिज्या होगी, तो द्वितीय कक्षा की त्रिज्या कितनी होगी, तो जल्दी से देखेंगे बच्चों इसमें से राइट आंसर हमारा कौन सा रहने वाला है, जल्दी से देखेंगे, जल्दी से देखेंगे बच्चों राइट आंसर हमारा कौन सा रहने वाला है। इसमें से चार ऑप्शन है, राइट आंसर कौन सा रहेगा, तो देखेंगे राइट आंसर जो रहेगा वो क्या रहेगा, ऑप्शन नंबर सा रहेगा, ठीक है। दो point one one six angstrom, two point one one six angstrom ये हमारा राइट आंसर रहेगा। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, इलेक्ट्रॉन का चक्रण कोणीय संवेग पी एस होता है, तो इसमें से राइट आंसर कौन सा रहेगा बच्चों, इसमें से राइट आंसर कौन सा रहेगा हमारा, तो ऑप्शन नंबर सा हमारा राइट आंसर रहेगा, H upon two, H upon two हमारा राइट आंसर रहेगा, ठीक है बच्चों। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, हाइड्रोजन परमाणु की मूल अवस्था में एल कमा एस व जे के मान है, एल एस व जे के मान है, तो जल्दी से बताएंगे राइट आंसर इसमें से कौन सा रहने वाला है, इसमें से राइट आंसर हमारा कौन सा रहने वाला है, तो ऑप्शन नंबर सा हमारा राइट आंसर रहने वाला है। L equal to zero, S equal to one upon two, J equal to one upon two, ये हमारा राइट आंसर रहेगा, ऑप्शन नंबर सा हमारा राइट रहेगा, ठीक है बच्चों। अगला next question, L equal to one, S equal to three upon two के लिए ऊर्जा अवस्था की बहुलता है, तो इसमें राइट आंसर कौन सा होगा, इसमें से राइट आंसर कौन सा होगा बच्चों, देखेंगे सभी बच्चे बताएंगे राइट आंसर कौन सा रहने वाला है। तो ऑप्शन नंबर बा इसका राइट आंसर रहने वाला है तीन, ऑप्शन नंबर बा तीन इसका राइट आंसर रहने वाला है ऑप्शन नंबर बा। अगला next question, L equal to one, S equal to one upon two के लिए जे के संभव मान, तो जे के संभव मान है कौन कौन से हैं, जल्दी से बताएंगे राइट आंसर क्या रहेगा इसका, इसका राइट आंसर क्या रहेगा, तो देखेंगे इसका जो राइट आंसर रहेगा वो क्या रहेगा, ऑप्शन नंबर सा इसका राइट आंसर रहेगा, ठीक है। Three upon two comma one upon two, three upon two comma one upon two ये हमारा राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर सा, ठीक है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं बच्चों। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या रहने वाला है, हाइड्रोजन परमाणु की प्रथम उत्तेजन ऊर्जा होती है, तो ये इसमें राइट आंसर कौन सा रहने वाला है, जल्दी से देखेंगे बच्चों। इसमें जो राइट आंसर रहने वाला है वो हमारा क्या रहने वाला है, जल्दी से देखेंगे।
तो देखेंगे इसमें जो हमारा राइट आंसर रहेगा वो क्या रहेगा, ऑप्शन नंबर आ हमारा राइट रहेगा, ठीक है बच्चों, ऑप्शन नंबर आ हमारा राइट आंसर रहेगा, minus thirteen point six N square zero N square joule, ठीक है, यानी कि माइनस तेरह point six N square joule, ये हमारा राइट आंसर रहेगा, ये हमारा राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर आ, ठीक है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, यदि क्वांटम संख्या एम वन के नौ मान संभव हैं तो क्वांटम संख्या एल बराबर होगी, क्वांटम संख्या एल बराबर क्या होगी, जल्दी से देखेंगे इसका राइट आंसर क्या रहने वाला है, इसका राइट आंसर क्या रहने वाला है बच्चों, जल्दी से बताएंगे। तो ऑप्शन नंबर बाईस इसका राइट आंसर रहने वाला है चार होगी, ठीक है, क्या होगी, एल बराबर संख्या कितनी होगी, चार होगी, हमारा राइट आंसर रहेगा, ठीक है बच्चों। <clears throat> अगला नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, क्वांटम संख्या एन बढ़ने के साथ परमाणु में करीबी ऊर्जा स्तरों के बीच ऊर्जा अंतर, ऊर्जा अंतर कौन सा है, कितना होता है, जल्दी से बताएंगे राइट आंसर इसका कौन सा रहने वाला है। तो ऊर्जा अंतर जो होता है वो क्या होता है, ऑप्शन नंबर बा घटता है, क्या होता है, ऊर्जा अंतर जो होता है वो क्या होता है, घट जाता है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, मुख्य क्वांटम संख्या एन बराबर चार के लिए दिगांशी क्वांटम संख्या एल के कुल संभव मानों की संख्या होगी, कितनी होगी, जल्दी से देखेंगे कौन सा राइट आंसर रहेगा इसमें से, इसमें से राइट आंसर कौन सा रहेगा, सभी बच्चे देखेंगे राइट आंसर कौन सा रहने वाला है इसमें। तो देखेंगे इसमें जो राइट आंसर रहने वाला है बच्चों वो क्या रहने वाला है, ऑप्शन नंबर सा, ठीक है, ऑप्शन नंबर सा हमारा राइट आंसर रहने वाला है, फोर, फोर हमारा राइट आंसर रहेगा। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, एल बराबर वन एस बराबर थ्री अपॉइंट टू के लिए ऊर्जा अवस्था की बहुलता है, तो ऊर्जा ऊर्जा अवस्था की बहुलता कितनी है इसमें, जल्दी से देखेंगे सभी बच्चे, सभी सभी बच्चे देखेंगे राइट आंसर इसका क्या रहने वाला है। तो ऑप्शन नंबर सा इसका राइट आंसर रहने वाला है चार, ठीक है, चार इसका राइट आंसर रहने वाला है फोर, ठीक है, हमारा ऑप्शन नंबर सा राइट रहेगा। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, एक्स किरणों का आविष्कार किया था, एक्स किरणों का आविष्कार किया था, किसने किया था एक्स किरणों का आविष्कार, जल्दी से बताएंगे राइट आंसर इसका क्या रहेगा। तो इसका जो राइट आंसर रहेगा भाई क्या रहेगा, ऑप्शन नंबर सा इसका राइट आंसर रहेगा, ठीक है, रोजेन ने किया था, ये हमारा राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर सा, ठीक है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, एक्स किरणें निर्मित हैं, एक्स किरणें निर्मित हैं, इसका राइट आंसर कौन सा रहने वाला है, जल्दी से सभी बच्चे देखेंगे राइट आंसर इसका कौन सा रहने वाला है। तो देखेंगे इसका जो राइट आंसर रहेगा बच्चों वो क्या रहेगा, ऑप्शन नंबर द हमारा राइट आंसर रहेगा, ठीक है, वैद्युत चुंबकीय विकिरण में, वैद्युत चुंबकीय विकिरण से ये हमारा राइट आंसर रहेगा बच्चों, वैद्युत चुंबकीय विकिरण से हमारा राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर द, ठीक है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, एक्स किरणों की प्रकृति है, एक्स किरणों की, एक्स किरणों की प्रकृति है, तो इसमें से राइट आंसर कौन सा रहेगा हमारा, देखेंगे सभी बच्चे बताएंगे राइट आंसर कौन सा रहने वाला है। तो ऑप्शन नंबर सा इसका राइट आंसर रहेगा, ठीक है, ऑप्शन नंबर सा अनुप्रस्थ इसका राइट आंसर रहेगा, अनुप्रस्थ, ठीक है, अनुप्रस्थ इसका राइट आंसर है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, रसेल साउंडर्स संयुग्मन का प्रचलित नाम है, ठीक है, तो जल्दी से बताएंगे रसेल साउंडर्स संयुग्मन का प्रचलित नाम है, तो राइट आंसर कौन सा होगा इसमें से जल्दी से बताएंगे सभी बच्चे राइट आंसर कौन सा रहने वाला है।
तो देखेंगे इसका जो राइट आंसर रहने वाला है बच्चों वो क्या रहेगा हमारा ऑप्शन नंबर सा, ठीक है, ऑप्शन नंबर सा हमारा राइट आंसर रहेगा, एल एस संयुग्मन, एल एस संयुग्मन, ये हमारा राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर सात, ठीक है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या रहने वाला है, एल बराबर वन के लिए एम वन एम एल के संभव मान है, तो एम एल के संभव मान है, तो जल्दी से बताएंगे राइट आंसर क्या रहेगा इसका। इसका राइट आंसर क्या रहने वाला है बच्चों, सभी बच्चे देखेंगे। तो ऑप्शन नंबर आ इसका राइट रहेगा, minus one zero comma one, minus one zero comma one, ये हमारा राइट आंसर रहेगा, ऑप्शन नंबर आ हमारा राइट रहेगा, ठीक है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, सतत एक्स किरणें किरण स्पेक्ट्रम में होती हैं, सतत एक्स किरण स्पेक्ट्रम में होती हैं, तो इसमें हमारा राइट आंसर कौन सा रहने वाला है, जल्दी से बताएंगे सभी बच्चे, राइट आंसर कौन सा रहेगा, राइट आंसर इसमें कौन सा रहेगा, देखेंगे इसमें जो राइट आंसर रहेगा वो क्या रहेगा, ऑप्शन नंबर बा, ठीक है, एक न्यूनतम तरंग दैर्ध्य से अनंत तरंग दैर्ध्य तक, ये हमारा राइट आंसर रहेगा, ऑप्शन नंबर बा हमारा राइट रहेगा, ठीक है बच्चों। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, एक अभिलाक्षणिक एक्स किरण स्पेक्ट्रा निर्भर करता है, एक अभिलाक्षणिक एक्स किरण स्पेक्ट्रा निर्भर करता है, तो जल्दी से बताएंगे राइट आंसर क्या रहेगा इसका, इसका राइट आंसर क्या रहने वाला है, जल्दी से बताएंगे। तो देखेंगे बच्चों इसका जो राइट आंसर रहेगा, इसका जो राइट आंसर रहने वाला है वो क्या रहने वाला है, ऑप्शन नंबर बा, ठीक है, ऑप्शन नंबर बा इसका राइट आंसर रहने वाला है बच्चों, केवल लक्ष्य पदार्थ पर, केवल लक्ष्य पदार्थ पर ये हमारा राइट आंसर रहेगा, ठीक है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया है आपका, एक्स किरणों का रडार में उपयोग नहीं किया जाता है, क्यों नहीं किया जाता है, तो जल्दी से देखेंगे सभी बच्चे, राइट आंसर देखेंगे क्या रहने वाला है इसका, इसका राइट आंसर देखेंगे बच्चों क्या रहने वाला है, तो ऑप्शन नंबर आ इसका राइट आंसर रहने वाला है, क्योंकि एक किरणें लक्ष्य से परावर्तित नहीं होती हैं, क्योंकि ये किरणें जो हैं वो लक्ष्य से परावर्तित नहीं होती हैं, ऑप्शन नंबर आ हमारा राइट रहेगा, ठीक है। तो अगला नेक्स्ट यूनिट में देखते हैं बच्चों, हमने बताया था कि थर्ड और फोर्थ यूनिट हम एक भाग में करवाने वाले हैं, तो भाग दो में हम थर्ड और फोर्थ यूनिट करवाने वाले हैं, तो उसको देखेंगे। फोर्थ यूनिट में हम देखते हैं, फोर्थ यूनिट में बढ़ने से पहले जल्दी से क्लास को शेयर करेंगे, एक बार जल्दी से क्लास को शेयर करेंगे, जल्दी से करेंगे, और वीडियो को लाइक करना बिल्कुल ना भूलें, साथ साथ में वीडियो को लाइक भी करते रहें, शेयर करते रहें, वीडियो को लाइक करते रहें, ठीक है। और अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए, जो कि हमारे आने वाले वीडियोस और नोटिफिकेशन जो है वो आप तक सबसे पहले पहुंचे बच्चों, ठीक है। तो देखते हैं बच्चों क्वेश्चंस की तरफ बढ़ते हैं। इसकी पीडीएफ जो है बच्चों वो हमने अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे दिया है, आप वहां से पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है बच्चों। तो पढ़ते हैं पहले क्वेश्चन को। पहला क्वेश्चन क्या है, एक अणु के कंपनिक ऊर्जा स्तर होते हैं, तो एक अणु के कंपनिक ऊर्जा स्तर कौन से होते हैं जल्दी से बताएंगे। राइट आंसर इसमें से कौन सा रहने वाला है जल्दी से देखेंगे सभी बच्चे।
तो देखेंगे इसमें जो राइट आंसर रहेगा भाई क्या रहेगा हमारा ऑप्शन नंबर बा, ठीक है, विविक्त बा समदूरस्थ, ये हमारा राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर बा, ठीक है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, समानीत द्रव्यमान म्यू जीरो म्यू तथा बल नियतांक के वाले अणु की काल्पनिक आवृत्ति होती है, तो इसमें से राइट आंसर कौन सा रहेगा बच्चों, इसमें से राइट आंसर हमारा कौन सा रहेगा, जल्दी से देखेंगे। तो देखेंगे ऑप्शन नंबर सा हमारा राइट आंसर रहेगा, one upon two pi under root K upon mu, K upon mu, ये हमारा राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर सा हमारा राइट रहेगा, ठीक है बच्चों। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्या रहने वाला है, एच सी एल अणु में दो क्रमागत कंपनिक काल्पनिक ऊर्जा स्तरों का अंतराल 0.32 इलेक्ट्रॉन वोल्ट है, इसकी शून्य ऊर्जा होगी, तो इसकी शून्य ऊर्जा कितनी होगी, जल्दी से देखेंगे। राइट आंसर इसका क्या रहेगा बच्चों, जल्दी से देखेंगे बच्चों इसका राइट आंसर क्या रहने वाला है। तो देखेंगे बच्चों इसका जो राइट आंसर रहने वाला है भाई क्या होगा हमारा ऑप्शन नंबर बा होगा, 0.16 इलेक्ट्रॉन वोल्ट, ये हमारा राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर बा, ठीक है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, किसी द्विपरमाणुक अणु की घूर्णन ऊर्जाएं घूर्णन नियतांक बी के पद में होती हैं, तो इसमें से राइट आंसर क्या रहेगा बच्चों, इसमें से बच्चों राइट आंसर हमारा क्या रहने वाला है, जल्दी से देखेंगे सभी बच्चे राइट आंसर देंगे सभी। तो देखेंगे बच्चों इसमें जो हमारा राइट आंसर होगा वह क्या होगा ऑप्शन नंबर बा, ठीक है, ऑप्शन नंबर बा हमारा राइट आंसर रहेगा, zero comma two B comma six B comma twelve B dot dot dot, ये हमारा राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर बा हमारा राइट रहेगा, ठीक है बच्चों। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, किसी अणु का अवरक्त स्पेक्ट्रम प्राप्त होता है, किसी अणु का अवरक्त स्पेक्ट्रम प्राप्त होता है, तो राइट आंसर बताएंगे इसमें से कौन सा रहेगा। तो देखेंगे इसमें जो राइट आंसर रहेगा बच्चों वो क्या रहने वाला है, ऑप्शन नंबर बा हमारा राइट रहने वाला है, कंपनिक संक्रमणों के कारण, कंपनिक संक्रमणों के कारण ये हमारा राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर बा, ठीक है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं बच्चों। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्या रहने वाला है देख लेंगे, कंपनिक ऊर्जा अंतराल होता है, कंपनिक ऊर्जा अंतराल होता है, तो इसमें राइट आंसर कौन सा रहेगा, इसमें राइट आंसर कौन सा रहेगा बच्चों जल्दी से देखेंगे। तो देखेंगे इसमें जो हमारा राइट आंसर होगा वो क्या होगा, ऑप्शन नंबर बा, H U zero, H U zero, ये हमारा राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर बा हमारा राइट रहेगा, ठीक है बच्चों। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, अणु की मूल अवस्था में कंपन ऊर्जा होती है, अणु की मूल अवस्था में कंपन ऊर्जा होती है, तो जल्दी से इसमें आंसर देखेंगे बच्चों, जल्दी से बताएंगे सभी राइट आंसर हमारा कौन सा रहने वाला होगा, जल्दी से देखेंगे सभी बच्चे देखेंगे राइट आंसर क्या रहेगा इसका। तो ऑप्शन नंबर बा हमारा राइट आंसर रहेगा, H U zero upon two, ये हमारा राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर बा, ठीक है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, किसी अणु के कंपनिक संक्रमण में ऊर्जा परिवर्तन लगभग होता है, ऊर्जा परिवर्तन लगभग होता है, तो कितना होता है जल्दी से बताएंगे, राइट आंसर हमारा देखेंगे क्या रहने वाला है इसमें, इसमें हमारा राइट आंसर बच्चों क्या रहने वाला है, तो ऑप्शन नंबर बा हमारा राइट आंसर रहने वाला है बच्चों, zero point one electron volt हमारा राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर बा, ठीक है। ऑप्शन नंबर बा हमारा राइट रहेगा। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, अणु स्पेक्ट्रा प्राप्त किए जाते हैं, अणु स्पेक्ट्रा प्राप्त किए जाते हैं, तो इसमें राइट आंसर कौन सा रहेगा? इसमें जल्दी से देखेंगे बच्चों, सभी बच्चे देखेंगे राइट आंसर इसमें कौन सा रहने वाला है। तो देखेंगे इसमें बच्चों हमारा जो राइट आंसर रहेगा वो क्या रहेगा, ऑप्शन नंबर बा रहेगा, केवल अवशोषण में, केवल अवशोषण में ये हमारा राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर बा, ठीक है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, कंपनिक ऊर्जा अंतराल होता है, कंपनिक ऊर्जा अंतराल होता है, तो इसमें राइट आंसर क्या रहेगा बच्चों हमारा, बच्चों हमारा इसमें राइट आंसर कौन सा रहेगा, जल्दी से देखेंगे सभी बच्चे राइट आंसर बताएंगे। तो ऑप्शन नंबर क्या रहने वाला है बच्चों हमारा, ऑप्शन नंबर जो रहने वाला है वो क्या रहेगा, ऑप्शन नंबर बा हमारा राइट आंसर रहेगा, ऑप्शन नंबर बा हमारा राइट आंसर रहेगा, एच यू जीरो हमारा राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर बा, ठीक है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। एक साल्ट प्रिज्म स्पेक्ट्रोग्राफ प्रयुक्त होता है, एक साल्ट प्रिज्म स्पेक्ट्रोग्राफ प्रयुक्त होता है, तो जल्दी से बताएंगे किसमें प्रयुक्त होता है, राइट आंसर इसका क्या रहने वाला है, जल्दी से देखेंगे इसका राइट आंसर क्या रहने रहने वाला है। तो ऑप्शन नंबर बा इसका राइट आंसर रहने वाला है बच्चों, ठीक है, अवरक्त क्षेत्र में, अवरक्त क्षेत्र में ये हमारा राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर बा, ठीक है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा आपकी स्क्रीन पे क्या रहने वाला है बच्चों, जल्दी से देखेंगे। किसी अणु में घूर्णन संक्रमण के लिए अवशोषित ऊर्जा होती है लगभग कितनी होती है लगभग, जल्दी से देखेंगे राइट आंसर हमारा कौन सा रहेगा इसमें से, इसमें से हमारा राइट आंसर कौन सा रहने वाला है, राइट आंसर कौन सा रहेगा बच्चों देखेंगे। तो देखेंगे इसमें जो हमारा राइट आंसर रहेगा वह क्या रहेगा, ऑप्शन नंबर आ, ठीक है, zero point zero zero five electron volt ये हमारा राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर आ, ठीक है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, शुद्ध घूर्णन स्पेक्ट्रा प्राप्त होता है, शुद्ध घूर्णन स्पेक्ट्रा प्राप्त होता है, तो राइट आंसर इसका क्या रहेगा बच्चों, बच्चों इसका राइट आंसर क्या रहने वाला है, जल्दी से देखेंगे सभी बच्चे। तो इसका जो राइट आंसर रहेगा बच्चों वो क्या रहेगा, ऑप्शन नंबर बा, ठीक है, दूरस्थ अवरक्त क्षेत्र में, दूरस्थ अवरक्त क्षेत्र में ये हमारा राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर बा, ठीक है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, दो क्रमिक घूर्णन रेखाओं के मध्य सर्वनिष्ठ तरंग संख्या अंतर होता है, तो जल्दी से देखेंगे इसमें हमारा राइट आंसर क्या रहेगा बच्चों, बच्चों इसमें हमारा राइट आंसर कौन सा रहने वाला है, जल्दी से देखेंगे सभी बच्चे राइट आंसर राइट जवाब देंगे। तो राइट जवाब देखेंगे इसमें हमारा जो राइट आंसर रहेगा बच्चों भी क्या रहेगा, ऑप्शन नंबर आ, ठीक है, ऑप्शन नंबर आ हमारा राइट आंसर रहेगा बच्चों, ऑप्शन नंबर आ हमारा राइट रहेगा, H upon four pi square I C, ये हमारा राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर आ, ठीक है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या रहने वाला है बच्चों, आपकी स्क्रीन में देखेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन दिया है, किसी द्विपरमाणविक अणु के घूर्णन ऊर्जा स्तर होते हैं, तो इसमें से राइट आंसर कौन सा रहेगा, इसमें से राइट आंसर कौन सा रहेगा बच्चों, जल्दी से देखेंगे सभी बच्चे राइट आंसर देंगे। राइट आंसर कौन सा रहने वाला है हमारा, तो राइट आंसर जो रहेगा वो क्या रहेगा? ऑप्शन नंबर सात, ठीक है, विविक्त लेकिन समदूरस्थ नहीं, ऑप्शन नंबर सा हमारा राइट रहेगा। विविक्त लेकिन समदूरस्थ नहीं, ये हमारा राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर सात, ठीक है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, किसी द्विपरमाणविक अणु के अवरक्त बैंड स्पेक्ट्रम में बैंड के मूल बिंदु के दोनों ओर किन्हीं भी दो क्रमिक रेखाओं का आवृत्ति अंतराल होता है। तो जल्दी से राइट आंसर देंगे। राइट आंसर क्या रहेगा इसका? इसका राइट आंसर क्या रहेगा? जल्दी से बच्चों देखेंगे राइट आंसर जो हमारा रहने वाला है वो क्या रहने वाला है? ऑप्शन नंबर दा, ठीक है, टू बी अपॉइंट एच ये हमारा राइट आंसर रहेगा। टू बी अपॉइंट एच हमारा राइट आंसर रहेगा बच्चों, ठीक है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या रहने वाला है? किसी अणु का इलेक्ट्रॉनिक स्पेक्ट्रम पाया जाता है, तो इसमें से हमारा राइट आंसर कौन सा रहेगा? इसमें से हमारा राइट आंसर कौन सा रहेगा? जल्दी से देखेंगे सभी बच्चे। तो इसमें जो हमारा राइट आंसर रहेगा वो क्या रहने वाला है बच्चों? ऑप्शन नंबर आर रहने वाला है, दृश्य क्षेत्र में ये हमारा राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर आर, ठीक है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, किसी अणु के स्पेक्ट्रम में होता है, किसी अणु के स्पेक्ट्रम में होता है, तो जल्दी से बताएंगे क्या होता है किसी अणु के स्पेक्ट्रम में। राइट आंसर क्या रहने वाला है हमारा? राइट आंसर क्या रहेगा बच्चों? सभी बच्चे बताएंगे। तो ऑप्शन नंबर सा इसका राइट आंसर रहेगा बच्चों, ठीक है। ऑप्शन नंबर सा, पास पास तथा नियमित क्रम में बैंडों का समूह, पास पास तथा नियमित क्रम में बैंडों का समूह, ये हमारा राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर सात, ठीक है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, कंपनी घूर्णन स्पेक्ट्रम के लिए संक्रमण नियम, संक्रमण नियम है, तो इसका राइट आंसर कौन सा रहने वाला है? जल्दी से देखेंगे सभी बच्चे, सभी बच्चे देखेंगे इसका राइट आंसर कौन सा रहने वाला है। तो ऑप्शन नंबर सा इसका राइट आंसर रहने वाला है बच्चों, ऑप्शन नंबर सा, delta N equal to plus minus one comma delta J equal to plus minus one, ये हमारा राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर सा, ठीक है। ऑप्शन नंबर सा हमारा राइट आंसर रहेगा। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया है? द्विपरमाणविक अणु के घूर्णन स्पेक्ट्रम की तरंग दैर्ध्य परास होती है, तो कितनी होती है? इसमें राइट आंसर हमारा कौन सा रहने वाला है? सभी बच्चे राइट आंसर देखेंगे, सभी बच्चे देखेंगे राइट आंसर बताएंगे कौन सा रहने वाला है इसमें। तो देखेंगे इसका जो राइट आंसर होगा वो क्या रहेगा? ऑप्शन नंबर सा हमारा राइट आंसर रहेगा, ठीक है। सौ म्यू से पाँच सौ म्यू, ठीक है, सौ माइक्रोन से पाँच सौ माइक्रोन, ये हमारा राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर सात, ठीक है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन इस वीडियो का लास्ट क्वेश्चन है, अवरक्त विकिरण का उत्तेजन स्रोत है, अवरक्त विकिरण का उत्तेजन स्रोत है, तो इसमें से राइट आंसर हमारा कौन सा रहेगा? इसमें से राइट आंसर हमारा कौन सा रहने वाला है? सभी बच्चे देखेंगे राइट आंसर, राइट जवाब देंगे। तो देखेंगे इसका जो राइट आंसर रहेगा वह क्या रहेगा? ऑप्शन नंबर दा हमारा राइट रहेगा, ठीक है। ऑप्शन नंबर दा, ताप दीप्त लैंप, ताप दीप्त लैंप ये हमारा राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर दा, ठीक है। ताप दीप्त लैंप हमारा राइट आंसर रहेगा बच्चों। और अगर बच्चों हमारी वीडियो आपको पसंद आई हो, अच्छी लगी हो, तो कृपया करके लाइक करिएगा, शेयर करिएगा, ठीक है। और अगर आप हमारे चैनल को पहली बार देख रहे हैं, ठीक है, पहली बार सुन रहे हैं, तो जल्द ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए, जो कि हमारी आने वाली वीडियोस एंड नोटिफिकेशन जो है वो आप तक सबसे पहले पहुंचे बच्चों, ठीक है। और इसमें जो है वेरी वेरी Important Question रखे गए हैं, ठीक है। और इसकी पीडीएफ जो है वो बच्चों हमने अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे दिया है, वहां से आप पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हैं बच्चों, ठीक है। तो जय हिंद बच्चों, मिलते हैं एक शॉर्ट ब्रेक के बाद।